Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। मेरा नाम है कृष्णा राजपूत। तो आलू में आप लोगों ने एक प्रैक्टिस सुनी होगी जिसे कहते हैं earthing, यानी कि मिट्टी चढ़ाना। तो आज हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि हम मिट्टी क्यों चढ़ाते हैं। जब हम आलू की बुवाई करते हैं तो बुवाई के कुछ दिन बाद हम मिट्टी चढ़ाते हैं, ठीक है। तो उसको हम समझेंगे ऐसा क्यों करते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है। जो लोग नए हैं इस चैनल पे तो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देंगे। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि आलू की जो बुवाई है वो किस विधि से की जाती है। तो आलू की बुवाई की जाती है फरो एंड रिज मेथड से। किससे? फरो एंड रिज मेथड से। जैसा कि आप लोग पीछे देख रहे होंगे कि जो बीच में जगह दिख रही है ये फरो है और जिसपे आलू के प्लांट दिख रहे हैं that is ridge. तो जनरली इसकी रिज में बुवाई की जाती है। रिज में बुवाई इसलिए की जाती है क्योंकि कंद जो है वो ढका रहे मिट्टी से, ठीक है। तो आ, ये कब हम करेंगे earthing, कब करेंगे तो हम समझना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो earthing जनरली आलू में बुवाई के लगभग 40 से 50 दिन बाद की जाती है। जब हम बुवाई कर देते हैं तो 40 से 50 दिन बाद हम क्या है earthing करते हैं, मिट्टी चढ़ाते हैं। तो जनरली earthing का मतलब होता है रिज पे मिट्टी चढ़ाना। जैसे आप लोगों ने ये ये आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, रिज पे मिट्टी चढ़ा रहे हैं, जिससे क्या है कंद प्रॉपरली ढक जाए मिट्टी से। जब कंद जो है प्रॉपरली मिट्टी से ढक ढक जाएगा या आलू जो है मिट्टी से ढक जाएगा, खुला नहीं रहेगा, तो फिर इसमें क्या होगा, सोलेनिन का फॉर्मेशन नहीं होगा। सोलेनिन का फॉर्मेशन का मतलब ये है कि जैसे कि ये आपको आलू दिख रहा होगा हरा, आलू हरा नहीं होगा। अब आलू हरा क्यों हो जाता है ये बात आपको पता होनी चाहिए। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आलू एक रूपांतरित तना है, मॉडिफाइड स्टेम है, ठीक है। तो जब ये प्रकाश के कांटेक्ट में आता है तो इसमें प्रकाश संश्लेषण होने लगता है, फोटोसिंथेसिस होने लगती है। तो जब ये इसमें फोटोसिंथेसिस होने लगेगी, प्रकाश के कांटेक्ट में आ जाएगा, फिर ये धीरे धीरे क्या हो जाता है, ग्रीन हो जाता है, हरा हो जाता है, राइट, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो जैसे कि अगर हम मिट्टी नहीं चढ़ाते हैं और कंद जो है वो धूप में खुला रह जाता है, तो अब कंद धूप में खुला है, ठीक है, जैसे ही रेडिएशन उस पर पड़ेगी तो उसमें क्या होने लगेगा, प्रकाश संश्लेषण होने लगेगा और आलू कैसा हो जाएगा, हरा हो जाएगा, जो कि हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। तो हरा आलू इसलिए होता है क्योंकि इसमें सोलेनिन पाया जाता है। एक चीज़ और याद रखेंगे, अगर सोलेनिन 100 ग्राम आलू में 20 मिलीग्राम से ज़्यादा है तो ये समझ लो कि वो आलू खाने योग्य नहीं है। आलू खाने योग्य वही होता है जिसमें सोलेनिन जो है वो 100 ग्राम में 20 मिलीग्राम से कम है, तो वो खाने योग्य है, उसे खा सकते हो। बेसिकली अगर आप खाते हो तो इसे सोलेनिन को निकाल देना चाहिए, उस आलू के उस भाग को काट देना चाहिए जो ग्रीन है। कभी-कभी क्या होता है, जो भाग धूप की किरण में आता है सिर्फ वही ग्रीन होता है, राइट, वही ग्रीन होता है। कभी-कभी पूरा आलू ग्रीन हो जाता है, ऐसा आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। तो ये जो है, अब earthing क्यों की जाती है, तो आलू हरा ना हो, उसमें सोलेनिन ना बने, इसीलिए हम क्या करते हैं, मिट्टी से उस रिज को ढक देते हैं या रिज पे मिट्टी चढ़ा देते हैं, जिससे कि कंद जो है वो मिट्टी से ढक जाए, सूरज की किरण के कांटेक्ट में ना आए, नहीं तो आलू कैसा हो जाएगा, हरा हो जाएगा, खराब हो जाएगा। और ऐसा आलू देखा होगा मार्केट में कोई खरीदता नहीं है। क्यों खरीदेगा भाई, इसमें टॉक्सिक सब्सटेंस पाया जा रहा है, हार्मफुल सब्सटेंस पाया जा रहा है, तो वो मार्केट में क्यों खरीदा जाएगा। समझ में आ रही होगी बात आप लोगों को। एक और कारण होता है कि कंद जो है जब मिट्टी से ढका होता है तो वो प्रॉपरली डेवलप हो जाता है, मतलब कि उसका जो साइज है वो ज़्यादा हो जाता है, बोल्ड हो जाता है वो। तो एक दो कारण हैं earthing करने के। तो जनरली पूछा यह जाता है कि आलू में earthing कब की जाती है, तो बुवाई के लगभग 40 से 50 दिन बाद हम क्या है earthing की जो प्रैक्टिस है वो करते हैं। ठीक है, बुवाई की विधि इसमें याद रखेंगे तो फरो एंड रिज मेथड, अगर इरिगेशन की भी पूछी जाए तो हम फरो में ही सिंचाई करेंगे। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें। ठीक है, चैनल जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, एक बात और, अगर आप कोई ऐसे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। Thank you.